नमश्कार, बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ खुश्पू कोरोना रोधी वैक्सीन बनाने वाली भारत बायोटेक ने दावा किया है कि उसकी को वैक्सीन भारत और ब्रिटेन में पाए गए कोरोना वाइरस के दोनों वेरियंट के खिलाब प्रभावी है हैदरवाद स्थित कंपनी ने मेडिकल जर्नल क्लिनिकल इंफेक्शिस डिसीज में प्रकाशित एक अध्यन रिपोर्ट के मुताबिक कहा है कि भारत में मिले B.1.617 और ब्रिटेन में पाए गए B.1.1.1.7 वैरियंट समेट कोरोना वाइरस के सभी स्ट्रेन से को वैक्सीन सुरक्षा प्रदान करती है भारतीय चिकित सा अनुसांदन परिशद और राष्ट्रे विशाडू विज्ञान संस्थान के सयोग से ये अध्यन किया गया था को वैक्सीन के विकास में भी इन दोनों संस्थान का सयोग है वहीं कमपनी का कहना है कि नई वैरियंट के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने वाले वैग्यानिक शोद के आक्डों के प्रकाशन से को वैक्सीन को एक बार फिर अंतराश्ट्रिय स्थर पर माननेता मिली है एहमदाबाद स्थित हैस्चर बायो साइंसिस के सीईओ और प्रबंद निदेशक राजीव गंदी ने रविवार को कहा कि कमपनी ने भारत बायो टेक से प्रोध्योगी की हस्तासरण के जरिये कोरोना वैक्सीन उत्पादन के लिए गुजरात सरकार के साथ काम किया है इस संबंद में उसकी भारत बायो टेक के साथ भी बातचीच चल रही है इसके लिए गुजरात सरकार के नेतत में त्रिप्रक्षिय संग गठित किया गया है वहीं सरकार का भी कहना है कि कोरोना वाइरस के भारत और ब्रिटेन में मिले वेरियंट पर कोवेक्सीन काफी प्रभावी है इस वीडियो में फिलहाल इतने ही इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहे हमारे सार